बत्तीस ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। एक, अगर आपको तेज़ ठंड जुकाम हो गई है और सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो आप पानी गर्म कीजिए और अपनी छाती पर उस गर्म पानी से छाती की सिकाई कीजिए। उस पानी को आप चाहे बोतल में भर लें या फिर जो सिकाई करने का आता है उसमें भर लें और फिर अपनी छाती की सिकाई करें। इससे आपको ठंड जुकाम में बहुत फ़ायदा मिलेगा और जो छाती में कफ जमा हुआ है वो भी बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। आप ये उपाय करके देखें, आपको बहुत ही लाभ मिलेगा, खासकर ठंड के मौसम में। दो, अगर आपको ज़्यादा प्यास लगी हो तो पानी कभी भी एक साथ ना पिए, पानी हमेशा घूंट घूंट करके ही पिएं। तीन, भोजन करने के साथ छाछ ज़रूर पिएं, इससे आपका पेट साफ होता है। चार, जब भी आप बाहर धूप से आएँ तो कभी भी आते ही पानी नहीं पीना चाहिए, थोड़ी देर बैठें और फिर पानी पिएं, इससे आप बीमार होने से बचे रहेंगे। पाँच, एक चम्मच मेथी दाना के चूर्ण को सुबह शाम खाली पेट दो सप्ताह तक लेने से उच्च रक्तचाप सामान्य हो जाता है। मेथी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, तो आप इसका उपयोग ज़रूर करें। छः, अगर आपको बार बार उल्टियाँ आ रही है तो बर्फ़ चूसने से उल्टियाँ आना बंद हो जाएगी। सात, अगर आप सुबह शाम तालियां बजाते हैं तो आप ऐसा करने से हमेशा स्वस्थ रहेंगे। आठ, सुबह के वक्त पाँच मिनट के लिए हंसना ज़रूर चाहिए, इससे आप डिप्रेशन से बचे रहेंगे और हमेशा स्वस्थ रहेंगे। नौ, दूध के साथ करेले, भिंडी, अरबी का सेवन बिल्कुल भी ना करें। दस, पचास की उम्र के बाद गेहूं का दलिया ज़रूर खाएं, इससे आपकी हड्डियां कमज़ोर नहीं होगी। ग्यारह, दिन में एक गिलास संतरे का जूस ज़रूर पिएं, इससे आपका इम्यून सिस्टम बढ़ेगा, हड्डियां भी मजबूत होगी और चेहरे पर चमक आएगी। बारह, अगर आपको स्किन की एलर्जी है तो आप काली मिर्च और लौंग को चबाकर खा लें, इससे आपको एलर्जी में फ़ायदा मिलेगा। नंबर तेरह, कच्ची सलाद का सेवन ज़रूर करना चाहिए, इससे आप कब्ज और अपच जैसी समस्या से राहत पा सकते हैं। नंबर चौदह, पीरियड के टाइम अगर पेट में ज़्यादा दर्द होता है तो तवे पर अजवाइन को भून कर खा लें, ऊपर से गुनगुना पानी पी लें, इससे दर्द दूर होगा।
नंबर पंद्रह, पीरियड के समय महिलाओं और लड़कियों को कभी भी खट्टी चीज़ें नहीं खानी चाहिए, गुनगुना पानी पीना चाहिए। इसलिए जब भी पीरियड आए तो ठंडा पानी ना पिए, हल्का गुनगुना पानी करके ही पिए और खट्टी चीज़ें बिल्कुल ना खाएं। सोलह, ठंड के के मौसम में दूध में हल्दी डालकर रात के वक्त पीने से बच्चे और बड़ों को ठंड की शिकायत नहीं होती है। नंबर सत्रह, जिनके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं उनको अरंडी के तेल में मेथी दाने का पाउडर मिलाकर बालों की जड़ों में लगाने से बाल झड़ना बंद हो जाएंगे। अठारह, जिनको बवासीर की परेशानी है उनको अमरूद ज़रूर खाना चाहिए, इससे बवासीर में बहुत फ़ायदा मिलता है। नंबर उन्नीस, अगर आपकी आंखें कमज़ोर है और आंखों की वजह से सर में दर्द रहता है तो रोज़ाना सुबह खाली पेट एक आंवला का मुरब्बा खा लें। ये बहुत फ़ायदा, इससे बहुत फ़ायदा मिलेगा। पर ध्यान रखें कि आप जब भी एक आंवला खाएं, आंवले का मुरब्बा खाएं तो आंवले को थोड़ा सा पानी से धो लें, जिससे उसकी जो चाशनी है वो निकल जाएगी, क्योंकि चीनी शरीर के लिए फ़ायदेमंद नहीं होती है। इसलिए आंवले के मुरब्बे को थोड़ा सा पानी में धोकर ही खाएं। बीस, अगर आपके शुगर की परेशानी है तो रोज़ाना सुबह खाली पेट आंवले का रस पीने से आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। इक्कीस, लौकी करेला खाने से खून साफ होता है, इसलिए अपनी डाइट में लौकी और करेले को ज़रूर शामिल करें। बाईस, जो इंसान अधिक झुककर पढ़ाई करता है उसकी रीढ़ की हड्डी, आंखों की रोशनी, फेफड़ों पर बहुत बुरा असर पड़ता है। इसलिए कभी भी झुककर पढ़ाई नहीं करनी चाहिए, हमेशा सीधा बैठ के ही पढ़ाई करें। तेईस, अगर आपका पेट खराब है तो थोड़ी सी अदरक चबा लें, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। चौबीस, अगर पेशाब में जलन है तो रोज़ाना खीरे का सेवन करना चाहिए, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। पच्चीस, कद्दू के बीजों का सेवन करने से बाल लंबे घने होते हैं और बाल झड़ते भी नहीं हैं, इसलिए कद्दू के बीज का सेवन ज़रूर करें। छब्बीस, अगर आपको चक्कर आने की समस्या है तो आप नींबू, काली मिर्च और चीनी इनका सेवन करें, इससे आपको चक्कर आना बंद हो जाएंगे। सत्ताईस, अजवाइन का सेवन करने से पेट साफ रहता है और खून भी नहीं जमता है।
अट्ठाईस, बैंगन का ज़्यादा सेवन करने से मुंह में छाले की समस्या हो सकती है। नंबर उनतीस, जामुन के दानों को बारीक पीसकर दही के साथ खाने से पेट की सभी बीमारियां या परेशानियां ठीक हो जाती हैं। तीस, नीम की दातुन करने से दांतों में कभी भी कीड़ा नहीं लगता है और मसूड़ों से खून भी नहीं आता है। इकतीस, हफ्ते में एक दिन उपवास जरूर करना चाहिए। बत्तीस, सुबह की धूप में ज़रूर बैठना चाहिए, इससे आपको विटामिन डी मिलता है। हमारी यह वीडियो सामान्य जानकारी के लिए बनाई गई है। अगर आपके कोई भी बीमारी है तो पहले डॉक्टर से सलाह लें, फिर ये नियम अपनाएं। हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए। धन्यवाद।